असलाम अलेकूम मैं मौसें मेहमुद खान जिला परिशरत उर्दू बज्ज स्कूल यावल से हैं बच्चों हम बाजार में कई तरीके सामन जो लाने जाते हैं जैसे किराना सामन, सब्जी, फ्रूट, फल, जूते, चपल, कपड़े यह सारी चीज़े लाने जिए बाजार जाते हैं आप हम देखेंगे कि जब हम किराना सामन लाने जाते हैं तो इसमें हम चावल, गेहू, बाजरा, जावारी, इसी तरीके से मसाले दोड़े, इलाइची, चीनी, इसी तरीके से जीरा है यह सारी चीज़ें जो हम बादर से खरीद कर लाते हैं मगर आपने देखा हुआ कि कुछ चीजों को नापने के लिए दुकानदर जो है बड़े वजन का जो है बड़े वजन का जो इस्तेमाल करते हैं और कुछ चीजों को जो है नापते के लिए दुकानदार छोटे वजन के इस्तेमाल करते हैं, जैसा मसाले वगर हम लेते हैं, तो उनकी लिए दुकानदार जो छोटे वजन के इस्तेमाल करते हैं, जैसा 100 गिराम, 50 गिराम, 25 गिराम, 20 गिराम, और जब हम शकर, चावल, हां तोनकेता दुकांदार जोए वह बड्मकर इस्तिमाल कर कोईकाल करते हैं थे वह कूक्निकी्स क alm आपकी तरुबिएक्स Curtin भूष हम जब Non और हम में देखा है कि सामान खरीदने बाद लाद में उसका वस्ता क्यों बलाद नहीं करते देता है तो वह मीली चिराम कि डिराम कि कि मोग intervene कि दुकांदर हमें इन चीजों का वस्ता माइस बड़ाम को उस्तंद मारे आरफ को मिली गिराम या फे गिराम के अंदर जो है उसको जो है तोला जाता है यह ना जाता है आप हम देखेंगे यहाँ पर के एक किलो गिराम के अंदर जो कितने गिराम होते हैं तो एक किलो गिराम बरापर 1 kg we 1000 kg के बराबर होती है यानी 1 kg, कितने kg होते हैं 1000 kg होते हैं सारे हैं पर 2 kg के थखाब लगाएं 100 2000 kg होगे 4000 kg के अंदर 3000 kg होगे यानी हम क्यें क्छोटी मिध्यम्राब्रंतatus एक शव्मस्नम्राब में चयें बुनाबने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो चलिए हम आज जो है जमाचारू में नमबर 11 कि पाइमा इस में मीली गिराम गिराम और किलो गिराम में चीजों का वजतर किया जाता है इसके बारे में मां मां हाज़ करेंग